चुरहट से विधायक अजय सिंह राहुल भैया ने बताया कि कल कांग्रेस पार्टी में विधायक दल की बैठक रखी गई, जिसमें नेता प्रतिपक्ष का नाम से होना है। चुनाव के लिए चुनावी चर्चा हो, जो भी हो, लेकिन कांग्रेस में इस तरह का निर्णय नहीं होता है कि जिस तरह से बेचारे मामा जी लोग आज रो रहे हैं और जिनका चेहरा किसी ने सोचा भी नहीं था, वह मुख्यमंत्री हो गए, प्रदेश अध्यक्ष और फिर वही नेता प्रतिपक्ष बन गए थे। तो क्या इस बार भी ऐसा कुछ देखने के लिए सीनियर नेता को दो दो तीन तीन जिम्मेदारी मिल जाती है? किसी को नहीं रहेगी, सबको एक प्रतिशत वन पोस्ट में ही समिति रहेगी, सबको समीकरणों के संतुलन बना रही है बीजेपी। तो आपको लगता नहीं है कि क्या उनको 2024 का लोकसभा चुनाव दिखाइए? मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री यादव जी बने तो उनका असर शायद उत्तर प्रदेश में चुनाव में आए। किसी ट्राइबल को मुख्यमंत्री बनाया और रमन सिंह को स्पीकर बना दिया। वहां पर दूसरा समीकरण ये भारतीय जनता पार्टी का जो विचार है या अलग है, अन्य पार्टियों में अलग रहता है। पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक बयान दिया था, कल दिया था कि मेरे लिए यानी मैं आपके लिए कुछ मांगूं उससे अच्छा मेरे लिए मरना अच्छा होगा। तो या आप इस बयान को कैसे देखते हैं? क्योंकि उन्होंने दिल्ली गए नहीं थे, उन्होंने केवल मध्य प्रदेश में देखा ही काम कर रहा था और ये जताया था कि मेरा जो मास कम्युनिकेशन है वह कितना तेज है और भावनात्मक रूप से वह जुड़े हुए हैं। सबसे हमारा जो भी विरोध रहा हो, जब मैं नेता प्रतिपक्ष था मैंने अपना दायित्व निभाया, लेकिन सरमन नेता मध्य प्रदेश के हैं और उनको चार बार मुख्यमंत्री पद मिला। भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि मैं कहीं नहीं जाऊंगा, तो स्वाभाविक है कि सब कुछ तो दे चुकी पार्टी उनको, और यदि पार्टी उम्मीद करती थी, लेकिन पार्टी नया प्रयोग किया कि नए प्रदेश अध्यक्ष और आदिवासी कैडर के नेता हो सकते हैं।
संगठन बहुत ज्यादा बदलाव की आवश्यकता है। चुनाव कांग्रेस पार्टी चाहे जिन कारणों से हारी हो, बहुत सारे अलग अलग बिंदुओं पर चर्चा हो रही है, लेकिन हारने पर जो भी, जैसे मैं नेता प्रतिपक्ष था 18 में, मैं चुनाव हारा तो कह दिया गया तेरह में भी, तेरह में चुनाव हारे तो उन्होंने कहा साहब आप नेता प्रतिपक्ष नहीं रह सकते हो। वो बने थे अटेर वाले विधायक जी, कटारे जी, सत्यदेव कटारे, और उनके देहांत के बाद फिर से वोटिंग हुई, फिर से मैं नेता प्रतिपक्ष बना।
सत्यदेव कटारे।
तो अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, बिना अकाउंटेबिलिटी के कोई भी पार्टी सही दिशा में नहीं चलेगी।
तो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष।